Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपके लिए बहुत ही प्यारा सा सिंगल कलर में knitting pattern लेकर आई हूँ। ये देखिए काफ़ी उभरा हुआ डिज़ाइन है और ये जो डिज़ाइन है ये फली टाइप में चलता है। इस डिज़ाइन को आप gents sweater, gents high neck के लिए बना सकते हैं। लेडीज़ वेस्ट बना रहे हैं या लेडीज़ हाई नेक बना रहे हैं तो इस डिज़ाइन का यूज़ कर सकते हैं। रॉन्ग साइड से कुछ इस तरीके का दिखाई देता है। ये जो डिज़ाइन है ये बेबी स्वेटर के लिए बहुत ही प्यारा डिज़ाइन है और अगर आप बेबी गर्ल की फ्रॉक बना रहे हैं तो आप इस डिज़ाइन का यूज़ कर सकते हैं। शॉल और जो ब्लैंकेट है उसके बॉर्डर के लिए यूज़ कर सकते हैं। आप चाहे तो इसे हाई नेक के एज ए बॉर्डर यूज़ कर सकते हैं। चलिए फंदे देखने से शुरू करेंगे हम इस डिज़ाइन को। तो यहाँ पे जो हमें इस डिज़ाइन के लिए फंदे लेने हैं ये फोर के मल्टीपल में लेने हैं। आपको जो भी प्रोजेक्ट बनाना है उसमें आपको फोर के मल्टीपल में स्टिच को लेकर प्लस में टू स्टिच ऐड करेंगे तो आपका डिज़ाइन सेट होगा प्लस में टू एच के लिए। रो वन आपकी राइट साइड से आएगी। बॉर्डर बनाने के बाद फर्स्ट रो राइट साइड से आप बिनेंगे। पहले फंदे को हम स्लिप करेंगे। चार फंदों का देखिए डिज़ाइन रहेगा ये। इसमें से जो दो फंदे हैं ये उल्टे बिने जाएंगे। पहले पहला फंदा स्लिप करेंगे। अब देखिए ऊन को हम अपनी तरफ लाएंगे, राइट साइड की तरफ, यानी कि राइट साइड की तरफ लाने के बाद आपको दो फंदों को उल्टा बिनना है। चार फंदों में से दो फंदों को उल्टा बिनना है। अब ऊन को पीछे करना है रॉन्ग साइड की तरफ और दो फंदों के ऊपर हमारा फली वाला डिज़ाइन चलेगा। तो पहले हमें जो पीछे दो फंदों के पीछे जो जगह रहती है, यानी कि ये देखिए यहाँ पर जो स्पेस है हमारा, यहाँ से हमें एक फंदा उठा लेना है। देखिए ऐसे हल्का सा आप इसे ढीला रखेंगे फंदे को, बहुत ज़्यादा नहीं। इसके बाद एक फंदा आप इस तरीके से सलाई पे ऊन को लपेटते हुए बनाएंगे और ये जो दो फंदे हैं इन दोनों फंदों को आपको एक साथ निडल में लेना है और सीधा बिन देना है। तो दो फंदों के आपने यहाँ पर देखिए तीन फंदे बना लिए। अब यही चार फंदे हम फिर से रिपीट करेंगे, जिसमें आपको ऊन को राइट साइड की तरफ लाना है। चार फंदों में से पहले दो फंदों को आपको उल्टा बिनना है, ऊन रॉन्ग साइड की तरफ करना है। दो फंदों के पीछे से जो स्पेस रहेगा, जगह रहेगी, वहां से आपको एक हल्का सा फंदा उठा लेना, यानी कि हल्का ढीला फंदा उठा लेना। देखिए ये जो स्पेस आपको दिखाई दे रहा है यहाँ से, किसी फंदे के अंदर से नहीं, जो पीछे से आपको यहाँ से देखिए एक फंदा उठाना है। अब दूसरे फंदे के लिए आपको देखिए इस तरीके से सलाई पे ऊन लपेटना है और तीसरे फंदे के लिए आपको दोनों फंदों के बीच में से सलाई, दोनों फंदों के बीच में से आपको सलाई लेते हुए एक बार सीधा बिन देना है। एक बार आप पीछे से फंदा उठाएंगे, एक बार सलाई पे ऊन लपेटेंगे और एक बार आप दोनों फंदों को एक साथ सीधा बिनेंगे। देखिए तीन फंदे हमारे बन गए दो फंदों के। फिर से एक बार यही चार फंदे रिपीट करेंगे। चार फंदों में से दो फंदे आपको उल्टे बिनने हैं।
ऊन को राइट साइड की तरफ करते हुए, ऊन को रॉन्ग साइड की तरफ करते हुए दो फंदों के पीछे से आपको एक फंदा उठाना है, एक फंदा आपको ऊन सिलाई पे लपेटते हुए लेना है और एक फंदा आपको दोनों फंदों को एक साथ बिन कर लेना है, यानी कि दो फंदों के आपको तीन फंदे बना लेने हैं। दो फंदों के पीछे से एक फंदा उठाना है, एक बार सिलाई पे ऊन लपेटना है, फिर एक बार दोनों फंदों को एक साथ बिन देना है। तो यहाँ पे आपकी जो भी आप प्रोजेक्ट बना रहे हैं उसकी फर्स्ट और राइट साइड से आपको इसी तरीके से कंप्लीट करनी है। देखिए दो फंदे उल्टे, दो फंदों के पीछे से एक फंदा, एक फंदा सिलाई पे ऊन लपेटते हुए और तीसरे फंदे के लिए हमें दोनों फंदों के बीच में से निडल लेते हुए सीधा बिन देना है। तो आपकी रो इसी तरीके से आपको कंप्लीट कर लेनी है। बहुत ही Easy knitting pattern है। अगर आप बिगनर हैं तो भी आप इस डिज़ाइन को बहुत ही ईजिली बना लेंगे। बेबी बॉय का अगर आप कोई स्वेटर बना रहे हैं या आप किसी अपने बेटे का बना रहे हैं तब भी आप इस डिज़ाइन का यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही प्यारा है, जेंट्स के लिए बहुत ही अच्छा डिज़ाइन है ये। तो दो फंदे आपको उल्टे बिनने हैं, एक फंदा पीछे से उठाना है, एक फंदे पे ऊन लपेटना है सिलाई पर और दो फंदों को एक साथ बिन के तीसरा फंदा बना लेना है। दो फंदे उल्टे, दो फंदों के पीछे से एक फंदा, एक बार ऊन सिलाई पे लपेटते हुए दूसरा फंदा और तीसरे फंदे के लिए दोनों फंदों को एक साथ बिनते हुए तीसरा फंदा। अब यहाँ पे देखिए हमारे ये वाले चार फंदे भी सेम रिपीट होंगे। दो फंदे उल्टे, ऊन पीछे, दो फंदों के पीछे से एक फंदा, एक बार ऊन सिलाई पे लपेटते हुए और तीसरे फंदे के लिए आपको दोनों फंदों के बीच में से एक फंदा सीधा बिन लेना है। अब ये दो फंदे आपके जो डिज़ाइन को सेट करने वाले हैं, इन्हें आप उल्टा बिनेंगे, एच के फंदे को सीधा बिनते हुए रो को कंप्लीट करेंगे। रो सेकंड आ गया आपकी रॉन्ग साइड की रो रहेगी। पहले फंदे को स्लिप करेंगे, दो फंदे आप सीधे बिनेंगे, जो राइट साइड से आपने उल्टे बिने हैं वो रॉन्ग साइड से सीधे हो जाएंगे। तो पहला फंदा स्लिप, दो फंदे सीधे। अब हम चार फंदों को वापस से एक बार रिपीट करेंगे रॉन्ग साइड से। अब यहाँ पे देखिए दो फंदे आपने सीधे बिने, अब ऊन को आपको अपनी तरफ करना है यानी कि रॉन्ग साइड की तरफ। अब देखिए तीन फंदों में से एक फंदा उल्टा, अब दो फंदे उल्टे एक साथ। देखिए दो फंदों को, एक फंदे को आपने उल्टा बिना, अब यहाँ पर आपको दो फंदे दिखाई देंगे, दोनों फंदों को एक साथ सिलाई में लेते हुए एक बार उल्टा बिन देना है। तो यहाँ पर हमारे वापस से चार फंदे हो गए। फिर से हम रिपीट करेंगे यही फंदे। देखिए पहले आपको दो फंदे सीधे बिनने हैं इस तरीके से। अब उनको अपनी तरफ लाना है यानी कि रॉन्ग साइड की तरफ। तीन फंदे आपको दिखाई दे रहे हैं, इसमें जो आपका पहला फंदा है ये वाला, ये आपको उल्टा बिनना है।
इसके बाद आपके देखिए दो फंदे बचेंगे। इन दोनों फंदों को एक साथ लेते हुए देखिए दो फंदे एक साथ लेने हैं और उल्टा बिन देना है। तो यहाँ पर आपके वापस से चार फंदे हो जाएंगे। अब फिर से आपको यही चार फंदे जो हैं वो रिपीट करने हैं, जिसमें से देखिए ये तीन फंदे रहेंगे, ये दो फंदे। तो दो फंदे आपको सीधे बिनेंगे, ये वाले जो दो फंदे हैं ये आपको सीधे बिन लेने हैं। इसके बाद ऊन को अपनी तरफ रॉन्ग साइड की तरफ करते हुए तीन फंदे रहेंगे। तीन फंदों में से आपको पहले फंदे को उल्टा बिन लेना है। ये आपका पहला फंदा दिखाई दे रहा है, इसे आपको उल्टा बिनना है। अब आपके पास दो फंदे बचेंगे। अब इन दो फंदों को आपको उल्टा बिन लेना है एक साथ। तो हमारा यहाँ पर एक फंदा जो हमने राइट साइड से हम बढ़ा रहे थे वो रॉन्ग साइड से हमारा एक फंदा घट जाएगा। ये देखिए दोनों फंदों को एक साथ निडल पे लिया, बिनना आपको उल्टा ही है, देखिए इस तरीके से। तो वापस से हमारे नीडल पे दो फंदे हो गए। इसी तरीके से आपको रॉन्ग साइड की सेकंड रो को कंप्लीट कर लेना है। अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, वीडियो को भी लाइक ज़रूर किया कीजिए और बेल आइकन को हमेशा क्लिक किए कीजिए कीजिए ताकि जो है आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो यहाँ पर देखिए आपने दो फंदे सीधे बिन लेने हैं, तीन फंदों में से पहला फंदा उल्टा बिनना है और दो फंदों को एक साथ बिनना है। देखिए जैसे पहला फंदा उल्टा बिना, अब दो फंदे आपके बचेंगे यहाँ पर, इन दोनों फंदों को भी आपको उल्टा बिन देना है। तो यहाँ पर आपको सेकंड रो जो है वो इसी तरीके से कंप्लीट कर लेनी है। यहाँ पर देखिए दो फंदे सीधे, एक फंदा उल्टा और अब दोनों फंदों को एक साथ लेते हुए इसे भी उल्टा बिनेंगे। फिर से दो फंदे सीधे, एक फंदा उल्टा और इसके बाद दो फंदे आपके बचेंगे, इसे भी आपको उल्टा ही बिन लेना है। ये जो प्रोजेक्ट है, ये जो आपका पैटर्न है, ये आप किसी भी एज ग्रुप और किसी भी वुलन प्रोजेक्ट के लिए यूज़ कर सकते हैं, सभी पे अच्छा लगता है। कलर अगर मैं आपको इसमें बता दूं तो आप इसे लाइट और डार्क दोनों ही कलर में बना सकते हैं, सब पे अच्छा आता है। मैरून पे बहुत ज़्यादा डार्क हो जाएगा, लेकिन हाँ अगर आप रेड पे बनाना चाहें तो बहुत प्यारा बनता है। यहाँ पर आपकी सेकेंड रो जो है वो कंप्लीट हो गई है और देखिए हमारा पैटर्न भी कंप्लीट हो गया है। टू रो रिपीट पैटर्न है, दो सलाइयों का डिज़ाइन है। इन्हीं दो सलाइयों को आपका बार बार रिपीट करते जाना है तो आपका बहुत ही स्टिचेबल अच्छा सा knitting pattern बनके तैयार हो जाएगा। I hope आपको डिज़ाइन अच्छा लगा होगा और समझ में आया होगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।